सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सभी? उम्मीद है आप लोग सभी बढ़िया होंगे। तो आज का वीडियो क्लास टेंथ वाले स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। MP बोर्ड में एक योजना चलाई जाती है, टॉप फाइव योजना या फिर बेस्ट ऑफ फाइव योजना जिसको हम लोग बोलते हैं। तो बेस्ट ऑफ फाइव योजना का क्राइटेरिया ये होता है कि अगर आप लोग छः सब्जेक्ट की एग्जाम दे रहे हैं तो छः में से जो भी आपके टॉप फाइव सब्जेक्ट होंगे जिनमें आपने अच्छे नंबर लेके आए हैं उन्हीं के मार्क्स कैलकुलेट होंगे। बाकी एक सब्जेक्ट जो उसमें आपके सबसे कम नंबर आए हैं उसको रिड्यूस कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। तो इसे हम लोग बेस्ट ऑफ फाइव योजना के नाम से जानते थे। लेकिन 2023-2024 में एक नया फंडा सरकार ने लॉन्च किया है भैया। एक आदेश पारित हुआ था जिसको एमपी बोर्ड ने मान लिया है। आदेश ये था कि अब से ये जो योजना है वो हटा देनी चाहिए, ठीक है। ये योजना जो चल रही थी टॉप फाइव योजना, इसको हटाकर अब सारे सब्जेक्ट के मार्क्स जुड़ने चाहिए। लेकिन अभी तक सरकार ने इसके ऊपर 2023-2024 की जो बैच है, जो, जो लोग 2024 में एग्जाम देने जा रहे हैं उनको कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन जो लोग 2024-2025 में, मतलब 2025 में जो लोग एग्जाम देंगे उनके लिए खतरा आ चुका है, क्योंकि अब आपको टॉप फाइव या फिर हम लोग बोलते हैं बेस्ट ऑफ फाइव योजना का लाभ नहीं मिलेगा। 2024-2025 जो बैच हमारी है वहां पर आप लोगों को टॉप फाइव योजना मतलब बेस्ट ऑफ फाइव योजना को नहीं देखने को मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ अभी जो लास्ट सेशन बचा हुआ है दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस का, ठीक है, जो बच्चे इस साल एग्जाम देने वाले हैं, मतलब 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, ये जो सेशन में स्टूडेंट्स हैं उन्हीं लोगों के लिए ये योजना अभी बची हुई है। मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि इसके बाद ये योजना खत्म हो जाएगी। तो ऐसे स्टूडेंट जो कि 2024 में अपने एग्जाम देने वाले हैं उनको कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ये योजना चलती रहेगी। इसके अलावा एक और बात, एमपी बोर्ड ने एक और आदेश को पारित करा है, वो ये है कि अब से आप लोग गणित भी दो प्रकार से ले सकते हैं, एक सामान्य, एक आप लोग बोल सकते हो थोड़ा सा एडवांस, ठीक है, सिंपल और एक एडवांस। तो जो सिंपल होगा, जनरल होगा, जनरल में ये रहेगा कि वहां पर मैथ्स के इजी क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा एडवांस जो रहेगा, एडवांस का मतलब है कि वहां पर डिफिकल्ट क्वेश्चंस आएंगे मैथ्स के, ठीक है। तो ऐसे स्टूडेंट जो कि आगे जाकर क्लास इलेवन क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स लेने वाले हैं, अच्छे से मैथ्स फोकस करना चाहते हैं, तो उनके लिए एडवांस पेपर रहेगा या आपके ऊपर रहेगा। लेकिन ये जो अभी बिल पारित हुआ है और ये आप लोग बोल सकते हैं आदेश पारित हुआ है, इसमें ये सारी बातें 2024-2025 बैच के लिए बताई गई है। तो आप लोग अगर 2024 में हैं तो आपके लिए जो योजना है पहले से चलती आ रही है उन्हीं को इस साल भी रखा जाएगा। तो 2023 वालों को तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, 2023-24 वालों को कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो लोग 2025 में अपने एग्जाम देने जा रहे हैं वो लोग ध्यान से सुन लीजिए, जो क्लास नाइन्थ में इस समय हैं वो लोग सुन लीजिए कि आगे से आपको सोचना पड़ेगा कि आपको अगर मैथ्स करना है तो मैथ्स पे फोकस करें, अगर नहीं करना है तो सिंपल मैथ्स लें, पास होएं और काम खत्म आपका, ठीक है। तो ये सब कुछ रहेगा। तो I hope आप सभी को समझ में आया होगा। इसके साथ एक और बात, हमारे चैनल पर बेस्ट तैयारी करवाई जाती है क्लास टेंथ की, क्लास ट्वेल्थ की, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर।